क्वेश्चन नंबर 74 है आपके सामने, इसमें क्या दिया है, the average of three number is 135, the largest number is 195, the difference between other two number is 20, the smallest number is. देखिए तीन नंबर का average दिया है अपन को 135, तीन नंबर मान ली मैंने ए बी और सी है, तो इनका सम कितना आ जाएगा 135 मल्टीप्लाई बाय 3। ठीक है, ये तो सबको समझ में आ गया, इसमें कोई दिक्कत किसी को कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थ्री थ्री जा नाइन और वन टेन, और थ्री वन जा थ्री वन फोर। ठीक है, ये आ गया 405। अच्छा, यहाँ से ए की वैल्यू अगर मैं ए को मान लूँ लार्जेस्ट नंबर है जो कि अपन को दिए one ninety five, one ninety five दी है, तो इस इधर से आ जाएगी बी प्लस सी की वैल्यू कितनी, four zero five minus one ninety five. ठीक है, ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 210। ठीक है, बी प्लस सी आ गया अपने पास 210। अब अपन को एक और चीज़ पता है क्वेश्चन में कि अदर टू नंबर का डिफरेंस कितना दिया है 20, मतलब बी माइनस सी अपने पास क्या है 20। ठीक है, बी माइनस सी क्या है 20, तो अपन को स्मॉलेस्ट नंबर निकालना है तो निकाल लो, उसमें क्या दिक्कत है। स्मॉलेस्ट नंबर होगा कौन सा, देखिए यहाँ से अगर देखने की कोशिश करना तो सी होगा स्मॉलेस्ट नंबर। कैसे होगा, क्योंकि बी में से सी जाने के बाद भी 20 बच रहा है, वो भी पॉजिटिव, मतलब सी स्मॉलेस्ट नंबर है अपना। अब सी की वैल्यू निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर दो। ठीक है, तो ये बी माइनस बी कट जाएगा। ठीक है, ये हो जाएगा प्लस का टू सी। ठीक है, माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, और इधर से माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा 190, और सी की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी 95। ठीक है, यही अपना आंसर है। ठीक है।